वेलकम टू मैं चैनल सिंप्ली प्राची मैं हूं प्राची और आज में लेकिया हूं प्याज की कोचौडी की रेसिपी तो सरदी आ गई है भाई भी बहुत सारी कोचौडियों को सीजन है मतर की प्याज की सत्तू की तो आज बना Rolly है हम प्याज की कोचौडी तो चलिए उसक एक चमत सौफ एक चमत जीरा और एक चमत धन्या इन तीनों को अच्छे से ड्राइ रोस्ट करके इसका हम पाउडर बना लेंगे तो इसके फ्रेग्रेंस आने ते किसे फ्राय करना है या फिर तब तक जब तक यह थोड़ा कलर चेंज ना कर ले यह मसाले ऐसे होते हैं जिसे आ इक दरदर बना लोगे पूरा फाइन पाउड़र नहीं बनाना है पैन गरम ही है उसमें मैं डाल रही हो एक बड़ा चमत सरसो का तेल सरसो के तेल में ही स्वाद आएगा तो आप सरसो का तेल ही यूज करो अगर आपको नहीं पसंद तो फिर आप जो भी कुकिंग ऑउड्य यूज करते हैं वो कर लो तेल को अच्छे से गरम होने दें उसमें डालें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च इसे हम सॉफ्ट होने तक भूनेंगे और गैस का आज कम नहीं करना है फ्लीम को मीडियम रखना है नमक में यहीं पर आड़ कर दूँगी प्याज में तो नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और मीडियम तू हाई फ्लेम पे हम इसे पांच मिनिट के लिए पांच मिनिट में यह इतने सॉफ्ट हो जाएंगे तो जैसे ही प्याज सॉफ्ट होंगे अब हम यहापे डाल देंगे बाकी के मसाले तो अभी मैं डाल रही हूं आदी चोटी चमच हींग आप हींग मिर्ची के साथ भी डाल सकते हो बत मुझे लगता है वह जल जाता है उस में जो मसाला प्रिपेर किया था वह मैं चोटी चमच से पर रही हो यहां तो बागी के जो मसाले वह आप डाल में डाल सकते हो उसमें बहुत अच्छा इस ता तो यहां पर मसाले के साथ मैं इससे और एक मिनट के लिए भून लोंगी एक मिनट बुनने के बार हम ग्यास कर देंगे प्याज को सेप्रेट करके इसे अच्छे से साइड में रख देंगे तब तक जब तक यह ठंडा ना हो जाए तो जब तक प्याज ठंडा होता है तब ँक हम आटा लगा लेते हैं तो मैं यहाँ ले रही हो कप मैदा आप हाफ मैदा हाफ गहुंका और भी मिक्स कर्के बना सकते हो फूर गहुंके आटे में ब airlद सकते हो लेकिन मैदे में ठोड़ा खस्ता बनते हैं इसलिए मैं मैदा बना रही हूं उसमें मैंने अड़ किया नमक एक बड़ा चमच घी और आधी चोटी चमच अजवाइन और एक चमच तेल तो यहां पर मैं रिफाइन उयूस कर रही हूं तेल एड़ करना जरूरी है क्योंकि हम इसे सर्दियों में बना रहे हैं अगर आप ग करेंगे हम जब तक यह इस तरह से बाइंड कंसिस्टेंसी में आ जाए कि हम इसे हाथ में ले और बंद जाए तब तक इसे मिक्स करना है उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी देके हम इसका सॉफ्ट डो लगाएंगे अप सख्त लगाओगे तो वो अच्छा नहीं बनेगा में लगते हैं ना कि आप थोड़ा सॉफ्ट लगाओ तो आप यहां पर देख कि समझ जाओगे कि मैंने कितना सॉफ्ट लगाया तो बस ऐसे ही आटा लगाना है और इसे हमें रख देना है दस मिनट के बाद आटा जो रेस्ट करना देना था वो रेस्ट हो चुका है उसके के बाद हमने जो प्याज फ्राइ करके रहें तो भी ठंडा हो चुका था तो अब मैं यहां पे इसकी लोई काट लूँगी पहले ही मैं इसके बॉल बना के रख लोंगी उसके बाद मैं इसके फीलिंग करूंगी आप अगर पहले बना के रख लेते हो ना तो आपको पता चलत प्यास ठंडा हो चुका है अब हम इसके स्टफिंग करते हैं तो बस इसको मैंने पेड़े की तरह बना लिया था और मैंसे बीच में अंगूठी से दबा के आप देख रहे हो जिस तरह से मैं बना रही हूं तो बस ऐसे ही बनाना है और उसके बाद इसमें प्याज के स्टफ तो बस अगर आपको लगता है कि ऊपर एक्स्ट्र nuovo है तो उसे आप निकाल दो अगर आपको लगता है कि फोड़ा बहुत ही है तो ऊसे आप प्रेस करलों और इस तरह से तुछारी लोगियाम लेकिस मैं बना लुगी कि तो यहां मैंने पूरी नोहते सब 50 तो यहां तीयार कर k Okay, होकि एगर आटा ऊपर आजाता है मतलब कि तेल गरम हो चुका है तो आटा उपर आगी साइट में निकाल दिया अब मैं कचोडिया त्लूघ्वा तो इस तरह delle का कचोडि के आइने तो बस एई ओप मैं इसे खर लोगी का करते प्योंगे कच्छोडियू freight जाएगी मतलब अच्छा कालर आ जाएगा लेकिन अंदर रह जाएगा और अगर आप लो करोगे तो तेल पी जाएगी कच़ोड़िते तो medium to high flame पे जब आप इसे रखे cook करोगे तो कचोड़िया तेल भी कम सोखेगी और अंदर से भी अच्छे से पकेगी तो low भी बिल्कुल नहीं करना है flame और high भी बिल्कुल नहीं करना है और एक साथ बहुत सारी कचोड़िया भी उसमें ना add करें उससे भी temperature पर फर्क पड़त कर लोंगी तो आप देख सकते हो दिरे दिरे color आना शुरू हो गया है तो बस यहां पर मेरी कचोड़िया बनके तयार है इससे में निकाल लोंगी अब इसी तरह से बाकी की कचोड़ियों को भी fry करके आप एक tissue paper पर निकालें जिससे कि जो इसका extra oil होगा वो निकल जाएगा तो एक बार इस कचोड़ी को जरूर ट्राय करें इन सर्दियों में वीकेंड आ रहा है वीकेंड पर कर लो बहुत अच्छी बनती है बहुत खस्ता बनती है और flavorful रहती है तो मसाले को जो prepare करना वो तुरंत prepare करना और इस कचोड़ी को आप एक से दो दिन तक अराम से रख सक करना फिर मिलतें कल तब तक के लिए बाई टेक कियर